Hi friend, I.D.Sir.Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग चैप्टर नंबर बारह खनिज संसाधन उद्योग के बारे में पढ़ेंगे। इसके पहले एक से लेकर ग्यारह चैप्टर को प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर दिया गया है। यदि वो वीडियो आप नहीं देखे हैं प्ले लिस्ट से वीडियो जरूर देख लीजिएगा। देखिए इसमें पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में हाल ही में यूरेनियम खनन भंडार पाए गए थे? तो किस राज्य में पाए गए थे? राजस्थान में। कब, किसमें पाए गए थे? राजस्थान में। इसके बारे में देख लीजिए। देखिए खनिज संसाधन से एक क्वेश्चन जरूर पूछेगा, इसलिए इसको पूरा जरूर देखिएगा। राजस्थान में हाल ही में यूरेनियम खनन भंडार पाए गए। देश में सबसे ज़्यादा यूरेनियम भंडार आंध्र प्रदेश के तुमरापल्ली और झारखंड में। ये भी ध्यान रखिएगा, यूरेनियम सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? आंध्र प्रदेश के तुमरापल्ली और झारखंड में पाया जाता है। यूरेनियम दुनिया के दुर्लभ खनिजों में माना जाता है। परमाणु ऊर्जा के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होता है। अगला क्वेश्चन है, 2020 की रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत में कॉपर एस का सबसे बड़ा भंडार संसाधन है? तो कॉपर एस का सबसे बड़ा भंडार संसाधन किसके पास है? यह है राजस्थान के पास। किसके पास है? राजस्थान के पास है। देखिए इसके बारे में वर्ष 2022 की रिपोर्ट के अनुसार राजस्थान में भारत का कॉपर एस का सबसे बड़ा भंडार है। कॉपर एस का सबसे बड़ा भंडार कहाँ पे है? राजस्थान में। इसके बाद ये भी ध्यान रखिएगा, ये भी क्वेश्चन यहाँ से पूछेगा। देखिए कि ताम्र एस के भारत में तीन महत्वपूर्ण जिले झुंझुनू राजस्थान है, बालाघाट मध्य प्रदेश से सिंहभूमि झारखंड है। कोलार सोने की खान किस राज्य में स्थित है? आपको बताना कोलार सोने की खान किस राज्य में स्थित है? तो ये कर्नाटक में है। कहाँ पे? कर्नाटक में। आप लोगों ने के जी एफ फिल्म देखा होगा, के जी एफ, तो इसका फुल फॉर्म ये Kolar gold field, Kolar gold field. और ये कहाँ पे है? कर्नाटक में ही है। ठीक है, ये कहाँ पे है? कर्नाटक में है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कोलार सोने की खान कर्नाटक राज्य के कोलार जिले में स्थित है। यह जिले का मुख्यालय भी है। भिलाई इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का स्रोत है। देखिए सारे question UP triple S C द्वारा ही पूछे गए हैं। भिलाई इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का स्रोत कहाँ है? यह है दल्ली राजहरा। कहाँ पे है? दल्ली राजहरा। जब आप वीडियो देखे रहेंगे, आपको क्वेश्चन देखे रहेंगे, उसका आंसर याद रहेगा, तभी आप एग्जाम में कर पाएंगे, नहीं तो ये सब क्वेश्चन आता कर नहीं पाएंगे। भिलाई इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क की प्राप्ति दल्ली, दल्ली राजहरा खान से होता है। यह खान छत्तीसगढ़ के बालोद जिले में स्थित है। भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना रूस के सहयोग से छत्तीसगढ़ राज्य में हुई थी। ये भी ध्यान रखना है कि भिलाई इस्पात जो संयंत्र है, इसकी किसकी स्थाप-, इसकी स्थापना किसकी सहायता से हुई थी? तो रूस की सहायता से हुई थी। और कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ राज्य में है। कोरबा खान एक कोयला खान है, छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले में है। तो यहाँ से ये भी क्वेश्चन बनते हैं। दो सौ अट्ठारह के बाद देखते हैं दो सौ उन्नीस। राजस्थान में खेतड़ी परियोजना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो राजस्थान में जो खेतड़ी परियोजना है किसके लिए?
प्रसिद्ध है? तो ये राजस्थान का जो खेतड़ी है तांबा के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? तांबा के लिए। तो जस्ता इस्पात नहीं होगा कि तांबा होगा। तो दो सौ उन्नीस का देखते हैं आगे होगा आंसर। देखिए यहाँ पे आपको दिया है तांबा, यहीं क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। राजस्थान में खेतड़ी परियोजना तांबा के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। यह स्थल राजस्थान के झुंझुनू जिले में स्थित है। ये भी ध्यान रखिएगा राजस्थान के कहाँ पे है? झुंझुनू जिले में स्थित है। खेतड़ी नगर का निर्माण भारत सरकार का सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड ने किया। निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग टेलीफोन, कंप्यूटर आदि का निर्माण करता है? तो टेलीफोन, कंप्यूटर आदि का निर्माण कौन करता है? ये इलेक्ट्रॉनिक करता है। कौन करता है? इलेक्ट्रॉनिक करता है। इसके बारे में तो ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। निम्न श्रेणी का भूरा कोयला कहलाता है। तो निम्न श्रेणी का भूरा कोयला कहलाता है लिग्नाइट कहलाता है। क्या कहलाता है? लिग्नाइट कहलाता है। उच्च कोटि का एंथ्रासाइट कहलाता है। देखिए इसके बारे में देख लीजिए, यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है, कोयला एक काला या भूरा तलछटी चट्टान है जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन की उच्च मात्रा होती है। ये सब यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछते, यहाँ से पूछेगा। देखिए यहाँ पर एंथ्रेसाइट, इसमें लगभग 80 से 90 परसेंट कार्बन होता है। ठीक है, एंथ्रेसाइट में क्या होता है? 80 से 90 परसेंट कार्बन होता है और यही सबसे उच्च किस्म का होता है। ठीक है, ये सबसे उच्च किस्म का होता है या सबसे अच्छा होता है। इस किस्म के कोयले का उष्मीय मान सर्वाधिक होता है। बिटुमिनस में कार्बन की मात्रा 60 से 80 प्रतिशत होता है। भूरा कोयला लिग्नाइट में कार्बन की मात्रा 40 से 60 यह सबसे निम्न श्रेणी का कोयला होता है। तो सबसे अच्छा एंथ्रेसाइट होता है और सबसे जो निम्न का होता है वो कौन सा होता है? बिटुमिनस होता है। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। लौह अयस्क की महत्वपूर्ण खदान कुद्रेमुख है। आपको बताना लौह अयस्क की महत्वपूर्ण जो खदान है कुद्रेमुख कहाँ पे है? तो कुद्रेमुख कहाँ पे है? ये है आपके कर्नाटक में। कहाँ पे है? कर्नाटक में। ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कुद्रेमुख कहाँ पे है? कर्नाटक में। लौह अयस्क की महत्वपूर्ण खदान कुद्रेमुख कहाँ पे है? कर्नाटक में ही। क्वेश्चन सीधे सीधे आपको पूछा गया है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। कह रहा वर्ष में कोलकाता के पास हुगली नदी पर रिसरा में पहली जूट मिल स्थापित की गई थी। तो पहली पहली जो मिल जूट स्थापित की गई थी, इसलिए क्वेश्चन पूछा गया। तो कब स्थापित की गई थी? 1855 में। ठीक है, रिसरा में पहली जूट मिल कब स्थापित की गई थी? 1855 में। जूट सोने का रेशा के नाम से मशहूर है, ये भी ध्यान रखिएगा। जूट को सोने का रेशा भी कहा जाता है। जूट उद्योग का पहला कारखाना कोलकाता के समीप रिसरा नामक स्थान पर 1855 में, कब? 1855 में लगाया गया था। भारतीय जूट निगम की स्थापना 1971 में जूट के आयात निर्यात एवं आंतरिक बाजार की देखभाल के लिए की गई थी। 223 के बाद देखते हैं 224।
देखिए इस क्वेश्चन को देखने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल पे न्यू है प्लीज़ इसको सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। सीमेंट का उत्पादन करने में भारत का विश्व में कौन सा स्थान, आपको बताना है। सीमेंट का उत्पादन करने में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, तो कौन सा स्थान है इसमें? दूसरा स्थान है। कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। अब देखते हैं पहले स्थान पे कौन है। पहले स्थान पे चीन है। 2020 के आर्थिक आंकड़ों के अनुसार सीमेंट उत्पादन में प्रथम स्थान पर चीन है, जबकि दूसरे व तीसरे स्थान पर क्रमशः भारत व वियतनाम है। दूसरे स्थान पर भारत है, तीसरे स्थान पर वियतनाम है। बस आपको डायरेक्ट यही क्वेश्चन याद करना है। दिसंबर 2018 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार किस राज्य में तांबा अयस्क का सबसे बड़ा भंडार है? आपको बताना 2018 के उपलब्ध जानकारी के अनुसार तांबा अयस्क का सबसे बड़ा भंडार कहाँ पे है? तो कहाँ पे है? राजस्थान में। कहाँ पे है? राजस्थान पे। इसके बारे में जरूर देख लीजिए क्योंकि ये काफ़ी पूछता है। दिसंबर 2018 तक प्राप्त आंकड़ों के अनुसार राजस्थान में तिरपन दशमलव आठ प्रतिशत तांबा अयस्क का भंडार के साथ शीर्ष स्थान पर है, जबकि उत्पादन की दृष्टि से मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पे। यहाँ पे कंफ्यूजन जरूर होता है। देखिए यहाँ पर दो तरह से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। देखिए तांबा अयस्क के भंडार के साथ शीर्ष स्थान पे है कौन? राजस्थान। राजस्थान भंडार में पहले स्थान पे है, लेकिन अगर तांबा उत्पादन में पूछे तो मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पे। देखिए यहाँ लिखा है जबकि उत्पादन की दृष्टि से मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पे, भंडार में राजस्थान पहले स्थान पे है और उत्पादन में मध्य प्रदेश पहले स्थान पे, ये जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। वर्ष 2022 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है आपको बताना है। तो कौन सा हो जाएगा इसमें? ऑस्ट्रेलिया। कौन सा हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। इसके बारे में देखते हैं। वर्ष 2012 में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश ऑस्ट्रेलिया था, वर्तमान में भी ऑस्ट्रेलिया है। ध्यान रखिएगा प्रेजेंट टाइम में भी बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादन कहाँ पे होता है? ऑस्ट्रेलिया में होता है। बॉक्साइट एल्युमिनियम का अयस्क है, ये भी ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछता है बॉक्साइट किसका अयस्क है, तो ये एल्युमिनियम का अयस्क होता है, ये भी क्वेश्चन बन जाएगा। वर्ष 2020 के आंकड़ों के अनुसार भी ऑस्ट्रेलिया है बॉक्साइट उत्पादन में शीर्ष स्थान पे है। वर्ष 2014 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा विश्व में टिन का अग्रणी उत्पादक देश है? तो टिन का अग्रणी उत्पादक देश कौन सा है? तो कौन सा देश है इसमें? चीन है। क्या हो जाएगा? चीन हो जाएगा। देखिए ऐसे टिन चीन, टिन चीन ऐसे याद कर लीजिए। टिन किसमें है? चीन में। देखिए वर्ष 2014 तथा वर्तमान में भी विश्व में सर्वाधिक टिन उत्पादक देश चीन ही है। बालघाट का माल जंखंड क्षेत्र और झुंझुनू का खेतड़ी सिंघना क्षेत्र के महत्वपूर्ण खनन केंद्र है। तो अभी पढ़े हैं झुंझुनू जो राजस्थान में है, किसके लिए फेमस है? चलिए बताइए किसके लिए फेमस है? तांबा के लिए फेमस है। किसके लिए? तांबा के लिए फेमस है। तो देखिए आप झुंझुनू वाला पढ़े हैं तो यहाँ से भी बालघाट का मलाजखंड भी किसके लिए हो जाएगा? तांबा के लिए हो जाएगा। बालाघाट व का मलाजखंड क्षेत्र और झुंझुनू का खेतड़ी सिंगना क्षेत्र तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध। किसके लिए? तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। मध्य प्रदेश के मलाजखंड में भारत का एक बृहद तांबे का भंडार है। तांबा प्रकृति में मुक्त मुक्त एवं संयुक्त दोनों अवस्थाओं में पाए जाते हैं। बस इतना ही ध्यान रखना, ये भी ध्यान रखना है, भारत में तांबा के उत्पादन में प्रमुख राज्य क्रमशः मध्य प्रदेश, राजस्थान और झारखंड है। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा तांबा कच्ची धातु उत्पादक राज्य कौन है? आपको बताना भारत का सबसे बड़ा तांबा कच्ची धातु उत्पादक राज्य कौन सा है? तो कौन सा राज्य है? इसमें है मध्य प्रदेश। अभी पढ़े ना कि उत्पादन में कौन है? मध्य प्रदेश है। अब भंडार में राजस्थान है, तो कौन सा हो जाएगा? दो सौ उनतीस का डी हो जाएगा। अब देखते हैं दो सौ तीस नंबर। वर्ष 2018-19 आर्थिक आंकड़ों के अनुसार भारत में सबसे बड़ा तांबा अयस्क उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश है, जहां कुल तांबा का अयस्क उत्पादन में इतना टन उत्पादित होता है। यहाँ से देख लीजिए। और इसके बाद ये ध्यान रखिएगा, राजस्थान का खेतड़ी क्षेत्र तांबा उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है। राजस्थान का खेतड़ी तांबा के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। ये भी ध्यान रखिएगा, 2020-21 के आंकड़ों के अनुसार भारत का सबसे बड़ा तांबा अयस्क उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश है। अभी इस यही क्वेश्चन आपसे पूछा है। निम्नलिखित में पुनः पूर्ति योग्य संसाधन कौन से है? पुनः पूर्ति योग्य संसाधन कौन से है? तो कौन से हो जाएंगे इसमें? सौर एवं पवन ऊर्जा। सौर एवं पवन ऊर्जा ये पुनः पूर्ति योग्य है। पेट्रोल एक बार खत्म हो जाएगा तो उसको पुनः थोड़ी नहीं लगा सकते, जीवाश्म ईंधन भी नहीं है, खनिज भी नहीं है, लेकिन सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा है। अब इसके बारे में यहाँ से देख लीजिएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र सक्रिय रूप से पेट्रोलियम के उत्पादन से जुड़ा हुआ है? तो कौन सा जुड़ा हुआ है? कृष्णा गोदावरी बेसिन। ध्यान रखिएगा, आंध्र प्रदेश का कृष्णा गोदावरी बेसिन ये पेट्रोलियम के उत्पादन से जुड़ा हुआ है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। देख लीजिए, भारत में कोयले के बाद ऊर्जा का दूसरा प्रमुख साधन खनिज तेल एवं पेट्रोलियम है। भारत में प्रमुख पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र असम में डिगबोई, ध्यान रखिएगा पेट्रोलियम के उत्पादक कहाँ है? असम में डिगबोई, मुंबई में बॉम्बे हाई और कृष्णा और गोदावरी नदियों का डेल्टाई क्षेत्र है। ये भी असम का डिगबोई भी पूछा जाता है, मुंबई में बॉम्बे हाई या कृष्णा और गोदावरी बेसिन का भी पूछा जाता है। आंध्र प्रदेश में कृष्णा गोदावरी बेसिन सक्रिय रूप से पेट्रोलियम उत्पादन का क्षेत्र है। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य जूट यानी पटसन निर्मित वस्तुओं का अधिकतम निर्यात करता है? तो कौन सा करता है?
पश्चिम बंगाल करता है। कौन करता है? ये पश्चिम बंगाल करता है। इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, विश्व में भारत जूट से बनी वस्तुओं का सबसे बड़ा उत्पादक और दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक राष्ट्र है। देश में प्रथम जूट कारखाना 1855 में कोलकाता के निकट रिसरा नामक स्थान पर लगाया गया था। इसके बारे में भी ऊपर देखे हैं। पश्चिम बंगाल जूट के सामान का बृहत्तम उत्पादक एवं निर्यातक है। आंध्र प्रदेश जूट के सामान का द्वितीय बृहत्तम उत्पादक है। तो सबसे ज़्यादा उत्पादक निर्यातक कौन है? पश्चिम बंगाल ही है। अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित उद्योगों में से किस उद्योग में सार्वजनिक क्षेत्र में सबसे अधिक पूंजी निवेश हुआ है? तो किसमें हुआ है आपको बताना है। तो किसमें हुआ है ये? लौह इस्पात उद्योग में। किसमें हुआ है? लौह इस्पात उद्योग में हुआ है। तो कौन सा हो जाएगा? 233 का बी हो जाएगा। 233 का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। भारत में सार्वजनिक क्षेत्र में लौह और इस्पात उद्योग में सबसे अधिक पूंजी का निवेश हुआ है। अगला क्वेश्चन है, कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर क्यों कहा जाता है? कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर क्यों कहा जाता है? तो क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके कपास उद्योग के कारण, इसके कपास उद्योग के कारण कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। देखिए, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर को कहा जाता है क्योंकि यह कपास उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? कपास उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। पूरे भारत में एक एक शहर की दृष्टि से कोयम्बटूर में सर्वाधिक इक्यासी मिले हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा, सबसे प्रमुख वस्त्र निर्माण केंद्र है? प्रमुख वस्त्र निर्माण केंद्र कौन है आपको बताना है। तो कौन सा हो जाएगा इसमें? महाराष्ट्र। यहाँ पर सबसे ज़्यादा वस्त्र का निर्माण किया जाता है। इसके बारे में यहाँ से देख लीजिए, सूती वस्त्र उद्योग देश का सबसे प्राचीन एवं बड़ा उद्योग है। रेलवे के बाद सर्वाधिक रोजगार इसी उद्योग में उपलब्ध है। सबसे ज़्यादा रोजगार कहाँ पे है? रेलवे में है। भारत में सूती वस्त्र की पहली आधुनिक मिल 1818 ईस्वी में बंगाल के फोर्ट ग्लोस्टर में स्थापित की गई, जो असफल रही। पहला सफल कारखाना अठारह सौ चौवन ईस्वी में मुंबई में कावसाजी डाबर नाना भाई द्वारा खोला गया। भारत में प्रमुख सूती वस्त्र उत्पादक राज्य क्रमशः महाराष्ट्र, गुजरात एवं तमिलनाडु है। मुंबई में सर्वोत्तम स्त्री मिश्रित सूती का सूती वस्त्र उत्पादन किया जाता है। देखिए यहाँ भी ये वाला भी क्वेश्चन पूछता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा स्थान स्टील निर्माण में संबंधित नहीं है? आपको बताना स्टील निर्माण से संबंधित नहीं है। तो स्टील स्टील निर्माण से संबंधित कौन सा नहीं है आपको बताना है। तो कौन सा हो जाएगा? देखिए झरिया झारखंड, जो झरिया है झारखंड का झरिया, ये कोयले से संबंधित है। किससे? कोयले से संबंधित है, स्टील निर्माण से संबंधित नहीं है। बाकी जमशेदपुर झारखंड, बर्नपुर पश्चिम बंगाल, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल, ये सब किससे? स्टील निर्माण से संबंधित है।
अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए इसके बारे में ही लिखा है, झरिया झारखंड राज्य का एक शहर है जो कोयला उत्पादन के लिए जाना जाता है, जबकि अन्य विकल्पगत राज्य स्टील निर्माण उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। किस शहर को स्टील सिटी ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है? किसको जाना जाता है? जमशेदपुर को। किसको जाना जाता है? जमशेदपुर को जाना जाता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। दो सौ सैंतीस के बाद देखते हैं दो सौ अड़तीस। अब हम लोग पढ़ेंगे परिवहन के बारे में। अब हम लोग पढ़ेंगे परिवहन के बारे में और उसमें पहले पढ़ेंगे जल परिवहन के बारे में। geography से जितने भी क्वेश्चन हैं इसी वीडियो में कंप्लीट किया जाएगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि ये चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों से शेयर जरूर कीजिएगा। भारत का प्रसिद्ध स्वर्णिम चतुर्भुज सुपर हाईवे निम्नलिखित में से किस शहर को नहीं जोड़ता है? आपको बताना जो स्वर्णिम चतुर्भुज बनाया गया था सड़क, वो किस शहर को नहीं जोड़ता? तो किस शहर को नहीं जोड़ता है? हैदराबाद को नहीं जोड़ता है, दिल्ली को जोड़ता है, कोलकाता को जोड़ता है, मुंबई को जोड़ता है, इसके साथ और किसको जोड़ता है यहाँ पर देख लीजिए। बस आपको यही चार ध्यान रखना है, किसको जोड़ता है? दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई को आपस में जोड़ता है। और इस परियोजना को वर्ष 2001 में अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा एनडीए सरकार के तहत शुरू किया गया था। यह भारत के प्रमुख औद्योगिक, कृषि और सांस्कृतिक केंद्रों को जोड़ता है। आपको यही चार ध्यान रखना है, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई। अगला है, कौन सा कृत्रिम बंदरगाह है? आपको बताना इसमें से कौन सा कृत्रिम बंदरगाह है। तो कौन सा है इसमें? चेन्नई। चेन्नई क्या है? ये कृत्रिम बंदरगाह है। कौन सा है? कृत्रिम बंदरगाह है, बाकी सब नहीं है। जी, चेन्नई बंदरगाह तमिलनाडु के तट पर स्थित कृत्रिम बंदरगाह है। विशाखापट्टनम 1933 में विकसित एवं प्राकृतिक बंदरगाह है। ये क्या है? ये प्राकृतिक बंदरगाह है। कौन? विशाखापट्टनम। मुंबई बंदरगाह भारत के पश्चिमी घाट का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है। ये भी मुंबई वाला भी कैसा है? ये प्राकृतिक बंदरगाह। चेन्नई वाला क्या हो जाएगा? कृत्रिम बंदरगाह हो जाएगा। प्रस्तावित पूर्वी समर्पित फ्रेट कॉरिडोर की लंबाई कितनी है? आप देखिए ऐसे कोई क्वेश्चन पूछ लेगा तो कहाँ आप डाटा याद कर पाएंगे, लेकिन एक बार पढ़े रहेंगे, हो सकता है जब दोबारा आए तो आप कर लेंगे। तो कितना हो जाएगा? ये हो जाता है अट्ठारह सौ छप्पन। कितना हो जाएगा? अट्ठारह सौ छप्पन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में लगभग प्रमुख बंदरगाह हैं। तो भारत में लगभग कितने प्रमुख बंदरगाह हैं? तो कितने हैं इसमें? बारह। बारह प्रमुख बंदरगाह हैं भारत में। इसमें देख लीजिए, देखिए वर्तमान में भारत में तेरह प्रमुख बंदरगाह हो गए हैं। देखिए यहाँ पर प्रश्नकाल के समय कितने थे? बारह थे, लेकिन अब प्रेजेंट टाइम में कितने हो गए हैं? तेरह हो गए हैं, जो निम्न है। देखिए कोलकाता पोर्ट वर्तमान नाम Shyama Prasad Mukherjee, Paradip port new Mangalore, Cochin Jawaharlal Nehru, Mumbai Kandla वर्तमान नाम दीनदयाल बंदरगाह, विशाखापट्टनम, चेन्नई, तूतीकोरिन, एन्नौर। यही देखिए तेरह है, आप इसको यहाँ से नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन ये भी ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछता है भारत का सर्वाधिक बड़ा और सर्वाधिक व्यस्त बंदरगाह मुंबई है। कौन है? मुंबई है। मार्मुगांव बंदरगाह भारत में किस राज्य में? आपको बताना है मार्मुगांव बंदरगाह भारत के किस राज्य में है। तो किस राज्य में है आपको बताना है। तो किस राज्य में है? गोवा में। ठीक है, किसमें है? गोवा में। इसको याद करना बहुत आसान। देखिए मार्बू गाँव में देखिए गाँव या गोवा, मंत्रा इधर कर दीजिए क्या हो जाएगा? गोवा। तो मार्मू गाँव या गोवा कहाँ पे है? गोवा में है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। दो सौ बयालीस के बाद दो सौ तिरालीस हम देखेंगे थल परिवहन। हम जल परिवहन देख लिए, अब पढ़ेंगे थल परिवहन। तो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग कौन है? ये एन एच चौवालीस है। क्या है? एन एच मतलब नेशनल हाईवे चौवालीस है। इसके पहले क्या था? National highway, national highway seven था। ठीक है, इसी का नाम किया गया है। भारत का राष्ट्रीय राजमार्ग चौवालीस जिसे एन एच सेवन के नाम से जाना जाता था, अब इसका क्या नाम कर दिया गया है? राष्ट्रीय राजमार्ग चौवालीस कर दिया गया है। यह भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। यह उत्तर प्रदेश के वाराणसी से कन्याकुमारी तक, कहाँ? उत्तर प्रदेश के वाराणसी से कन्याकुमारी तक है। यह उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों के मध्य से होकर गुजरती है। दो सौ तिरालीस के बाद देखते हैं दो सौ चौवालीस। निम्नलिखित में से कौन से दो दूरस्थ स्थित स्थान पूर्वी पश्चिम गलियारे से जुड़ा? आपको बताना है कि कौन दो दूरस्थ स्थित स्थान पूर्वी पश्चिमी गलियारे से जुड़ा है। तो कौन सा जुड़ा हुआ है? ये सिलचर और पोरबंदर। कौन जुड़ा हुआ है? सिलचर और पोरबंदर जुड़ा हुआ है। इसके बारे में देख लेते हैं। पूर्वी पश्चिम गलियारा सिलचर असम को पोरबंदर गुजरात से और उत्तर दक्षिण गलियारा श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है। ये गलियारे एक दूसरे को उत्तर पर झांसी उत्तर प्रदेश में काटते हैं। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। जो पूर्वी पश्चिमी गलियारा उत्तर दक्षिण गलियारा एक दूसरे को कहाँ पे काटते हैं? तो उत्तर प्रदेश के झांसी में काटते हैं। इसलिए झांसी को दोनों दिशाओं का केंद्र बिंदु माना जाता है। तो ये भी ध्यान रखिएगा कहाँ से कहाँ है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पीर पंजाल रेलवे सुरंग कहाँ पे है? तो पीर पंजाल रेलवे सुरंग कहाँ पे है? ये जम्मू और कश्मीर में है। कहाँ पे है? जम्मू और कश्मीर में है। प्रसिद्ध पीर पंजाल रेलवे सुरंग या बनिहाल काजीगुंड रेलवे सुरंग जम्मू कश्मीर में स्थित है। यह ग्यारह दशमलव दो एक पाँच किलोमीटर लंबी रेलवे सुरंग है। यह जम्मू बारामूला लाइन का हिस्सा है। अगला है, भारत का सर्वाधिक लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो कौन सा हो जाएगा इसके बारे में अभी आप पढ़े हैं, तो कौन सा हो जाएगा? National highway forty four, national highway forty four. ये अभी इसके बारे में बताए हैं। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
भारत का भारत की सड़क प्रणाली विश्व विश्व में कौन सा स्थान है? भारत की जो सड़क प्रणाली है ये विश्व में कौन से स्थान पे है? तो कौन से स्थान पे है? दूसरे स्थान पे है। कौन से स्थान पे है? दूसरे स्थान पे है। तो पहले स्थान पे कौन है, इसके बारे में देख लीजिए। पहले स्थान पे अमेरिका है। ध्यान रखिएगा, पहले स्थान पे कौन है? अमेरिका है। ये भारत दुनिया में सबसे बड़ी सड़क प्रणाली वाले देशों में दूसरे स्थान पर है। देखिए इसकी लंबाई दिया गया है, यहाँ से याद कर लीजिए, ये सबने पूछेगा। संयुक्त राज्य अमेरिका सड़क नेटवर्क में विश्व में प्रथम स्थान पे, प्रथम स्थान पे संयुक्त राज्य अमेरिका है, दूसरे स्थान पे भारत है। बस इतना ही आपको ध्यान रखना। दो सौ सैंतालीस के बाद देखते हैं दो सौ अड़तालीस नंबर। भारत के किस तटवर्ती शहर में सबसे लंबा समुद्री पुल अवस्थित है? भारत के किस तटवर्ती शहर में सबसे लंबा समुद्री पुल अवस्थित है? तो किसमें है ये? मुंबई में। किसमें है ये? मुंबई में है। भारत में सबसे लंबा समुद्री पुल राजीव गांधी सी लिंक है। आठ लेन में निर्मित यह पुल बांद्रा को मुंबई के पश्चिमी और दक्षिणी वर्ली उपनगरों से जोड़ता है, इसलिए इसे बांद्रा वर्ली सी लिंक भी कहते हैं। इसकी लंबाई पाँच दशमलव छः किलोमीटर है। ज्ञात हो विश्व का सबसे लंबा समुद्री पुल हांगकांग चुहाई मकाऊ पुल चीन में निर्मित है, जिसकी लंबाई पचपन किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है, देखते हैं। देखिए भारत में नदी पर बना सबसे लंबा पुल कौन सा है? भारत में नदी पर बना सबसे लंबा पुल कौन सा है? इसमें कौन सा आपको बताना है। देखिए तो इसमें महात्मा गांधी सेतु गंगा नदी पे बना सबसे लंबा पुल है। ध्यान रखिएगा, महात्मा गांधी सेतु। देखिए अब ये डाटा चेंज हो चुका है। देखिए क्या चेंज होगा है। प्रश्नकाल तक महात्मा गांधी सेतु जो पटना से, देखिए 2015 पूछा था, अब डाटा चेंज हो गया। सेतु जो पटना से हाजीपुर को जोड़ने के लिए गंगा नदी पर बना दुनिया का सबसे लंबा एक ही नदी पर बना सड़क पुल था। इसकी लंबाई 5750 मीटर है। प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने इसका उद्घाटन उन्नीस सौ बयासी में किया था। लेकिन ध्यान रखिएगा, वर्तमान में मई 2017 से ब्रह्मपुत्र नदी पर निर्मित भूपेन हजारिका सेतु, जिसे ढोला सादिया सेतु भी कहा जाता है, भारत का सबसे लंबा नदी पुल है। इसकी लंबाई नौ दशमलव एक पाँच किलोमीटर। यह सेतु असम तथा अरुणाचल प्रदेश को जोड़ती है। तो अब नया वाला डाटा याद रखिएगा, कौन सा? भूपेन हजारिका सेतु। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, गतिमान एक्सप्रेस एक सेमी हाई स्पीड ट्रेन है जो नई दिल्ली और आगरा के बीच अधिकतम किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है। आपको बताना गतिमान एक्सप्रेस जो है कितनी स्पीड से चलती है, तो कितनी स्पीड से चलती है आपको बताना है। तो कितनी स्पीड से चलती है? 160 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चलती है।
आपको सीधे सीधे ध्यान रखना है। गतिमान एक्सप्रेस भारत की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन है जो नई दिल्ली और आगरा के बीच अधिकतम 160 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलने वाली है। अब ये करंट का क्वेश्चन हो जाएगा, उस समय चली थी तब इस पूछा था। अगला है कि श्री रामायण एक्सप्रेसवे के भारत खंड के लिए यात्रा की अवधि कितने दिनों की है? तो कितने दिन की अवधि आपको बताना है, कितने दिन की अवधि ये? सोलह दिन की है। कितने दिन की? सोलह दिन की है। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली मेट्रो को अपनी प्रथम ड्राइवर रहित रेलगाड़ी किस देश से प्राप्त होती है? दिल्ली मेट्रो को अपनी प्रथम ड्राइवर रहित रेलगाड़ी किस देश से प्राप्त हुई थी? तो किस देश से प्राप्त हुई थी? दक्षिण कोरिया से। कहाँ से प्राप्त हुई थी? दक्षिण कोरिया से प्राप्त हुई थी। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? बी हो जाएगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अब हम लोग पढ़ेंगे वायु परिवहन, जल थल होगा या पढ़ेंगे हम लोग वायु परिवहन। निम्नलिखित में से कौन सा हवाई अड्डा भारत का पहला हवाई अड्डा है जो पूरी तरह से नवीकरणीय ऊर्जा द्वारा संचालित होगा? तो कौन सा हो जाएगा इसमें जो नवीकरणीय ऊर्जा द्वारा संचालित होगा? ये है दिल्ली एयरपोर्ट। कौन है ये? दिल्ली एयरपोर्ट जो नवीकरण ऊर्जा द्वारा संचालित होगा। देखिए 2012 में ही पूछा था, इसके बारे में देख लीजिए। जून 2022 से दिल्ली हवाई अड्डा भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया जो पूरी तरह से नवीकरण ऊर्जा द्वारा संचालित हो रहा है। दिल्ली हवाई अड्डा पाँच हज़ार चार सौ पंचानवे एकड़ में फैला है। यह छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के बाद भारत का सबसे व्यस्तम हवाई अड्डा है। अगला क्वेश्चन है, देखते हैं। देखिए, पाक्योंग के उद्घाटन से पहले सिक्किम राज्य की राजधानी गंगटोक गंगटोक का निकटतम हवाई अड्डा कौन सा था? तो कौन सा था आपको बताना है। तो कौन सा था ये? बागडोगरा। क्या था ये? बागडोगरा था। देखिए इसके बारे में दिया है, यहाँ से आप पढ़ लीजिएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। भारत में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं, आपको बताना भारत में कितने अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं? तो कितने हैं? सत्रह हैं। कितने हैं? सत्रह हैं। देखिए अब इसमें भी डाटा चेंज हुआ है। प्रश्नकाल के दौरान भारत में प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों की संख्या सत्रह थी। वर्तमान 2022 में कुल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों की संख्या उनतालीस हो गई है। तो प्रेजेंट टाइम में हवाई अड्डों की संख्या कितनी हो गई है? उनतालीस हो गई है। ये ये डाटा जरूर ध्यान रखिएगा जो बदला हुआ है। अगला है सी एस I R राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला द्वारा नामक भारत के स्वदेशी हल्के परिवहन विमान का डिजाइन और विकास किया जा रहा है। तो किसके द्वारा किया जा रहा है, किस नाम से किया जा रहा है? सारस नाम, सारस नामक किया जा रहा है। ठीक है, किस नाम का किया जाता है? सारस नाम का। छप छप्पन के बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन। अब हम लोग पढ़ेंगे राज्य की राजधानी, भाषा और जनजाति। तो यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए निम्नलिखित में से एक केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी नहीं, आपको बताना इसमें से एक केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी नहीं है। तो इसमें आइजोल नहीं है, इसमें जो आइजोल दिया है ये नहीं है क्योंकि ये मिजोरम की राजधानी है। कहाँ की? मिजोरम की राजधानी। बाकी सभी केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है।
इसके बारे में देखते हैं। देखिए, आइजोल भारत के मिजोरम राज्य की राजधानी है। मिजोरम की स्थापना इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। शेष तीन विकल्प केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है। दमन और दीव की राजधानी दमन है। पांडुचेरी की राजधानी पांडुचेरी है। लक्षद्वीप की राजधानी कवरत्ती है। अगला क्वेश्चन है कि लक्षद्वीप की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ कौन सी है? कवारती। देखिए कहीं कवरती लिखा रहता है, कहीं कवारती लिखा रहेगा, बस ऐसे आपको ध्यान रखना है। और भी दिया है, लक्षद्वीप की राजधानी कवरती हो जाए, मिजोरम का आइजोल हो जाए, दादरा नगर हवेली का सिलवासा हो जाए, अंडमान निकोबार का पोर्ट ब्लेयर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के बाद भाषा के आधार पर बने भारत के पहले राज्य का नाम क्या है? तो भाषा के आधार पर बने पहले राज्य का नाम आंध्र प्रदेश है। क्या नाम है? आंध्र प्रदेश है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। ये उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। ये पहला राज्य था। बस इतने ही क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मसाई जनजाति के लोग लंबे बहुत गहरे भूरे रंग की त्वचा वाले होते हैं, ये ज़्यादातर पाए जाते हैं। तो कहाँ पाए जाते हैं आपको बताना। तो कहाँ पाए जाते हैं? पूर्वी अफ्रीका में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? पूर्वी अफ्रीका में पाए जाते हैं। मसाई जनजाति के लोग लंबे गहरे भूरे रंग की त्वचा वाले होते हैं, जो ज़्यादातर पूर्वी अफ्रीका, केन्या और उत्तरी तंजानिया में पाए जाते हैं। अपतानी जनजातियाँ निम्न में से किस राज्य के मूल निवासी है? आपको बताना जो अपतानी जनजातियाँ होते हैं किस राज्य के मूल निवासी हैं? तो किस राज्य के मूल निवासी हैं? अरुणाचल प्रदेश के। किस राज्य के हैं? अरुणाचल प्रदेश के। जनजाति से क्वेश्चन आपको पूछता है, थोड़ा सा याद करना कठिन है, लेकिन एक दो बार पढ़ेंगे तो हो जाएगा। दो सौ इकसठ के बाद देखते हैं दो सौ बासठ। पणजी किस भारतीय राज्य की राजधानी है? तो पणजी किसका है? गोवा का। पणजी किसकी राजधानी है? गोवा का है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। महनसर, डूंगरपुर, चुरू, नारलाई भारत शहर भारत के किस राज्य में है? बताना है जो दिया है ये भारत के किस शहर में है? तो ये सब राजस्थान में है। राजस्थान में है। कहाँ पे है ये सब? राजस्थान में है। तो डायरेक्ट ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है। देखिए अगला है कि पोर्ट ब्लेयर की राजधानी कहाँ पे है? आपको बताना है पोर्ट ब्लेयर की राजधानी कहाँ पे है? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। कहाँ का है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी क्या है? पोर्ट ब्लेयर है। इसके साथ ये भी देखिएगा, पोर्ट ब्लेयर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है। यह दक्षिण अंडमान द्वीप की पूर्वी तट पर स्थित है। अंडमान और निकोबार भारत का तीसरा, प्रथम लद्दाख, दूसरा जम्मू कश्मीर सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। तो सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश पूछे तो क्या हो जाएगा? लद्दाख हो जाएगा।
इनमें से कौन सा भारत का सबसे पहला और एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश है जहां का सारा कामकाज पूर्णतः सौर ऊर्जा से संचालित होता है? तो कौन सा ऐसा है? ये है दीव। कौन है ये? दीव है। इसको हम लोग जानते हैं दमन एवं दीव के रूप में। देखिए, मार्च 2018 में दीव 100 प्रतिशत सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश है। दीव तेरह मेगावाट बिजली सौर ऊर्जा से उत्पादित करता है। अगला क्वेश्चन है, नेपाली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? तो नेपाली भाषा किस राज्य में मुख्य रूप से बोली जाती है? तो जो नेपाल से सटे राज्य होंगे वहीं, तो नेपाल से सटे राज्य कौन है? सिक्किम। तो यहीं पर बोली जाती है नेपाली भाषा सिक्किम में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से जनजाति नीलगिरी पहाड़ियों में नहीं पाई जाती है? आपको बताना है नीलगिरी पहाड़ियों में नहीं पाई जाती है। तो कहाँ नहीं पा, कौन सी नहीं पाई जाती है? देखिए मोघ, ये नीलगिरी पहाड़ियों में नहीं पाई जाती है, बाकी सब पाई जाती है। इसके बारे में देखते हैं। नीलगिरी पहाड़ी पहाड़ियाँ दक्षिण भारत में स्थित है, जो तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक राज्यों में फैली है। नीलगिरी पहाड़ियों पर टोडा, कोटा, कुरुम्बा जनजाति रहती है, जबकि मोघ जनजाति लोग त्रिपुरा राज्य में पाए जाते हैं। दो सौ सड़सठ के बाद देखते हैं दो सौ अड़सठ नंबर। देखिए, चोलना इकन, कुरुम्बास, कुटुन इकन, कादर और कोरगा भारत के किस भाग में आदिम जनजाति समूह है? तो किस भाग में है? केरल में है। कहाँ पे है? केरल में है। इसके बारे में यहाँ पर देख लीजिए। और जनजाति कौन से राज्य में पाई जाती है यहाँ पर दिया है, यहाँ से आप जरूर याद कर लीजिएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन, भूटिया जनजाति जो अपनी पारंपरिक भव्यता, कला और पाक शैली के लिए व्यापक रूप से जानी जाती है, किस राज्य में पाई जाती है? तो भूटिया जनजाति कहाँ पे पाई जाती है? सिक्किम में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है भूटिया? ये सिक्किम में पाई जाती है। बस इतना ही ध्यान रखना है आपको, ये कहाँ पाई जाती है? सिक्किम में पाई जाती है। भूटिया जनजाति जो अपनी पारंपरिक भव्यता, कला और पाक शैली के लिए ऋतु प्रवास के लिए व्यापक रूप से जानी जाती है, सिक्किम राज्य में पाई जाती है। नागालैंड में नागा, गारो, कुकी, मिकिर, अरुणाचल प्रदेश में डफला, मिसमी, अबोर व त्रिपुरा में लुसाई, ओरंग आदि जनजातियाँ पाई जाती हैं। अंगामी वो जनजाति हैं जो रहती है, आपको बताना जो अंगामी जनजातियाँ हैं ये कहाँ पाई जाती है, किस राज्य में पाई जाती है? तो किस राज्य में पाई जाती है ये सब? ये नागालैंड में पाई जाती है। अंगामी कहाँ पे पाई जाती हैं? नागालैंड राज्य में पाई जाती हैं। यहाँ पे कुछ दिया है जनजाति और राज्य दिए, यहाँ से भी आप नोट कर लीजिएगा। जनजातीय पश्चिम बंगाल की प्रमुख जनजातियां हैं, ज़्यादातर बांकुड़ा और पुरुलिया जिलों में पाई जाती है। तो बताना है एक कौन से जनजातियां हैं जो पश्चिम बंगाल की प्रमुख जनजातियां हैं। तो पश्चिम बंगाल के इसमें कौन सी जनजातियां हैं? देखिए संथाल, संथाल जनजातियां पश्चिम बंगाल की प्रमुख जनजातियां हैं। ज़्यादातर ये कहाँ पाई जाती है? बांकुड़ा और पुरुलिया में जिलों में पाई जाती है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अब हम लोग पढ़ेंगे प्रमुख शहर के बारे में।
चैप्टर नंबर ये है पंद्रह। देखिए, निम्नलिखित में से किस शहर को राजस्थान का सफ़ेद शहर कहा जाता है? एक होता है पिंक सिटी, एक होता है व्हाइट सिटी, ठीक है। तो सफ़ेद शहर किसे कहा जाता है? तो सफ़ेद शहर किसे कहा जाता है? उदयपुर को। और पिंक सिटी किसे कहा जाता है? जयपुर को। तो सफ़ेद सफ़ेद शहर किसको कहा जाता है? उदयपुर को, ध्यान रखिएगा। उदयपुर को राजस्थान का सफ़ेद शहर कहा जाता है। उदयपुर को पूर्व का वेनिस भी कहा जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। उदयपुर को पूर्व का वेनिस भी कहा जाता है। मेवाड़ की राजधानी उदयपुर की स्थापना उन्नीस पंद्रह सौ उनसठ में महाराणा उदय सिंह ने की थी। अगर पिंक सिटी या गुलाबी शहर पूछे तो जयपुर हो जाएगा। निम्नलिखित में से 2014 में बनाया गया भारत का उनतीसवां राज्य कौन सा है? तो 2014 में कौन सा राज्य बना था आपको बताना। तो कौन सा बना था? तेलंगाना बना था। 2014 में कौन सा राज्य बना था? तेलंगाना बना था। और कब बना था? 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश का विभाजन करके भारत का उनतीसवां राज्य तेलंगाना बना था। किंतु वर्तमान में जम्मू और कश्मीर के पुनर्गठन के पश्चात प्रेजेंट टाइम में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। अगर आप लोगों ने geography का पहला वीडियो देखा होगा तो उसमें ये सब क्वेश्चन डिस्कस हो गया है। दक्षिण भारत का मानचेस्टर है, आपको बताना दक्षिण भारत का मानचेस्टर है। तो दक्षिण भारत का मानचेस्टर कहाँ पे है? ये कोयम्बटूर में है। कहाँ पे है? कोयम्बटूर में। कहाँ पे है? कोयम्बटूर में है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा शहर किस नदी के किनारे स्थित है? आपको बताना आंध्र प्रदेश का जो विजयवाड़ा शहर है ये किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे स्थित है? कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। इसी तरह और भी पूछेगा कि तिरुचिरापल्ली कावेरी नदी के किनारे स्थित है, राजमुंद्री नासिक गोदावरी नदी के किनारे, संबल संबलपुर कटक महानदी, उज्जैन क्षिप्रा। तो उज्जैन क्षिप्रा वाला ये क्वेश्चन पूछा है। नासिक कहाँ पे है? गोदावरी नदी के तट पे, ये भी पूछा हुआ है क्वेश्चन है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन कह रहा है मयूर गुड़ को हाल ही में भौगोलिक संकेत जीआई पंजीकरण प्रदान किया गया है। मयूर भारत के राज्य में स्थित है। तो देखिए 2019 में जब इसको जीआई टैग दिया गया था तब ये क्वेश्चन पूछा था। प्रेजेंट टाइम में जितने जीआई टैग हैं वो देख लीजिएगा, फिर भी देख लीजिए। मयूर गुड़ को कहाँ का था? ये केरल राज्य का था। कहाँ का था? ये केरल राज्य का था, जिसे जीआई टैग दिया गया था। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, छिहत्तर के बाद देखते हैं सतहत्तर। तो जीआई टैग जो प्रेजेंट टाइम में दिए जा रहे हैं उसको भी देखते रहिएगा। आपसे फिर रिक्वेस्ट है दोस्तों, चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। अगला क्वेश्चन है श्रीनगर नदी के तट पर बसा है। तो आपको बताना है कि जो श्रीनगर है किस नदी के तट पर बैठ बसा है? तो झेलम नदी के तट पर श्रीनगर बसा हुआ है। यहाँ से आप देख लीजिएगा। यहाँ से देखिए क्वेश्चन और पूछता है कि जो बुलर झील है भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। जो बुलर झील है भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है, ये कहाँ पे है? कश्मीर में ही है। कहाँ पे है? कश्मीर में ही है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, ढलाई और उनाकोटी राज्य के जिले बताना है। जो ढलाई और उनाकोटी है किस राज्य के जिले हैं? तो किस राज्य के जिले हैं? त्रिपुरा राज्य के जिले हैं। किस राज्य के जिले हैं? त्रिपुरा राज्य के जिले हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे विविध के बारे में। देखिए यहाँ से क्या क्वेश्चन पूछता है, एक एकड़ में कितने वर्ग गज होते हैं? आपको बताना है एक एकड़ में कितने वर्ग गज होते हैं, तो कितने होते हैं आपको बताना। तो कितने होते हैं? अड़तालीस चालीस, यानी चार हज़ार आठ सौ चालीस वर्ग गज होते हैं। देखिए ग्राम पंचायत अधिकारी में पूछा था क्वेश्चन, ये दो बार पूछा जा चुका है, ठीक है। यहाँ से आप इसको जरूर नोट कर लीजिएगा। एक एकड़ में अड़तालीस चालीस वर्ग गज होते हैं या चालीस छियालीस दशमलव नौ आठ मीटर स्क्वायर होते हैं। बाकी यहाँ से हेक्टेयर में भी कन्वर्ट कर दिए, यहाँ से देख लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य बन गया है? तो कौन बन गया है? ये गोवा बन गया है। इस समय करंट का क्वेश्चन था, पूछा था। कौन सा बन गया है? गोवा बन गया है। अगला क्वेश्चन है, देखिए, पेमा यांगतेसे मठ भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो किस राज्य में स्थित है आपको बताना है। किस राज्य में है? सिक्किम में। किस राज्य में है? ये सिक्किम में है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रायद्वीप तक फैला हुआ है। तो भारतीय प्रायद्वीप तक क्या फैला हुआ आपको बताना है। तो कौन सा हो जाए इसका? हिंद महासागर। भारतीय प्रायद्वीप में कौन? हिंद महासागर फैला हुआ है। आप देखे होंगे नीचे साइड में कौन सा है? हिंद महासागर है। बयासी के बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर तिरासी। नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सही है आपको बताना। इसमें जो दिया गया है कौन सा सही है। तो इसमें देखिए डी वाला ऑप्शन सही है। शीत ऋतु में पवन भूमि से महासागर की ओर बहती है। शीत ऋतु में पवन भूमि से महासागर की ओर बहती है। इसके बारे में जरूर देख लीजिएगा कि वायु उच्च दाब, वायु उच्च वायु दाब वाले क्षेत्रों से वायुमंडल में निम्न वायु दाब वाले क्षेत्रों की ओर प्रवाहित होती है। वायु दाब में जितना अधिक अंतर होता है हवा उतनी ही तेज चलती है। शीत ऋतु में महासागरों के ऊपर निम्न वायु दाब रहता है, जबकि महाद्वीपों महाद्वीपों एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका के ऊपर उच्च वायु दाब बनता है, जिससे वायुस्थलों से महासागर की ओर प्रवाहित होती है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने सर्वप्रथम भूमिगत जल की कमी के से बचने के लिए प्रत्येक भवन में बारिश के पानी के संग्रहण को अनिवार्य कर दिया था? तो किसने कर दिया था? ये तमिलनाडु ने। इसके पहले वाली वीडियो देखेंगे तो ये भी क्वेश्चन वहाँ भी पूछा है, ठीक है। तो किसको कर दिया था? ये तमिलनाडु ऐसा राज्य है। वर्ष 2015 में भारत द्वारा अंटार्कटिका में स्थापित अनुसंधान स्टेशन का नाम क्या है? तो क्या नाम है आपको बताना। तो क्या नाम है इसका? भारती नाम है। क्या नाम है इसका? अंटार्कटिका में जो है भारती नाम है। देखिए यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछता है। वर्ष 2015 में भारत द्वारा अंटार्कटिका में भारती नामक अनुसंधान स्टेशन स्थापित किया गया है। इससे पूर्व भारत द्वारा अंटार्कटिका महाद्वीप में दो अनुसंधान केंद्र दक्षिण गंगोत्री और मैत्री, ठीक है, ये भी स्थापित किए गए हैं। और तीसरा क्या है? भारती।
गंगोत्री, मैत्री और भारती। दो सौ पचासी के बाद देखते हैं दो सौ छियासी। अंटार्कटिका में भारत के कितने अनुसंधान स्टेशन हैं? तो कितने हो जाएंगे, अभी पढ़े हैं कौन कौन, तीन हैं। देखिए गंगोत्री, मैत्री और भारती ही तीन हो जाएंगे, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तीन हो जाएगा। कौन हो जाएगा? तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस हिल स्टेशन पर आपको चिप्पारा झरना, पोथमेडू व्यू पॉइंट और अटुकाद झरना मिलेंगे? तो आप इतना डिटेल में अगर यहाँ पर आप गए होंगे तभी बता पाएंगे, नहीं तो आप एनसीईआरटी का बारीकी से पढ़ेंगे तभी आप कर पाएंगे, ठीक है। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? मुन्नार। कौन सा हो जाएगा? मुन्नार हो जाएगा, ठीक है। दो सौ सतासी क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। अब देखते हैं दो सौ अट्ठासी। अब देखिए कुछ क्वेश्चन कठिन होते ही हैं, ठीक है, तो इसको आप एक बार देख लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा जरीब का हिस्सा है? आपको बताना इसमें जरीब का हिस्सा कौन है। तो जरीब में फीता, गट्ठा और छल्ला तीनों होते हैं, तो कौन क्या हो जाएगा इसका? उपयुक्त सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का हिमाद्री स्टेशन स्थित है। तो भारत का हिमाद्री स्टेशन कौन सा है? ये आर्कटिक में है। देखिए हिमाद्री स्टेशन कहाँ पे है? आर्कटिक में है। इसके पहले जो हम पढ़े थे अंटार्कटिका था वो, ठीक है। हिमाद्री स्टेशन भारत का पहला आर्कटिक रिसर्च स्टेशन है, ध्यान रखिएगा, भारत का पहला आर्कटिक रिसर्च स्टेशन है। यह आर्कटिक रिसर्च बेस में स्थापित है। इसका उद्घाटन एक जुलाई 2008 में किया गया था। उत्तरी ध्रुव से 1200 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि मिट्टी का स्वास्थ्य परिपत्र के संबंध में क्या सत्य है? आपको बताना है मिट्टी के स्वास्थ्य परिपत्र के संबंध में क्या सत्य है। तो क्या सत्य है आपको बताना है। देखिए यह निःशुल्क प्राप्त होता है, ये भी सही है। अधिक उपज के लिए मिट्टी की गुणवत्ता वृद्धि है तो जानकारी देता है, ये भी सही है। यह सफल की आवश्यकता अनुसार उर्वरक को सही मात्रा जानकारी देता है, ये भी सही। इसके मतलब ये चारों मतलब तीनों सही है, तो क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी हो जाएगा। दो सौ नब्बे के बाद देखते हैं दो सौ इक्यानवे। भारतीय दलहन अनुसंधान कहाँ पे है? तो कहाँ पे है? ये कानपुर में। दाल अनुसंधान पूछे या चीनी अनुसंधान पूछे, दाल चीनी दोनों कहाँ पे है? कानपुर में। इसको प्रीवियस वीडियो देखेंगे तो वहाँ पर ये बताया गया है। अगला है भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ पे? आपको बताना है भारतीय ये कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? नागपुर में। कहाँ पे है? नागपुर में है। तो कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा। बानवे का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। यहाँ पे और सब दिए गए हैं, इसके बारे में देख लीजिए। देखिए केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ पे? नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में हुई है। कुछ प्रमुख राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र है। केंद्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कटक में है। राष्ट्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र शिमला में है। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान केंद्र आंध्र प्रदेश में है। राष्ट्रीय वन अनुसंधान देहरादून उत्तराखंड में है। ये भी क्वेश्चन जितने दिए हैं सब पूछा हुआ है। आप देखते हैं मैच द फॉलोइंग पूछा हुआ है, इसमें आपको बताना है मिलान करना, ठीक है। तो देखिए इसमें कैसे मिलान करेंगे।
आपको पूछा है कि Indian grain storage management and research institute कहाँ पे है, तो ये कहाँ पे है आपको बताना है। चलिए देखिए आप भाई मिलाइए कहाँ पे हो जाएगा। तो ग्रेन कहाँ पे हो जाएगा, ये हापुड़ में है। कहाँ पे है? हापुड़ में है। तो ए का क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, ए का दो। तो देखिए ए का दो पहले ही ऑप्शन में मैच कर रहा है, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें कौन सा, ये भी ध्यान रखिएगा, जो हरिश्चंद्र अनुसंधान केंद्र है कहाँ पे है, इलाहाबाद में है। इसको भी ध्यान रखिएगा, ये भी अलग से क्वेश्चन पूछा गया है। तो डी का क्या हो जाएगा, फोर, डी का फोर, देखिए तीन ऑप्शन में है, लेकिन ए वाला सिर्फ ए में है, ठीक है। और ये भी इलाहाबाद में एक चीज़ और है, ये भी ध्यान रखिएगा, जो गोविंद पल गोविंद बल्लभ पंत सामाजिक विज्ञान संस्थान है, ये भी कहाँ पे है, इलाहाबाद में है। अब बच्चा राष्ट्रीय उद्यमिता एवं लघु व्यवसाय विकास केंद्र कहाँ पे है, नोएडा में है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, ए वाला हो जाएगा। यहाँ पे जो क्वेश्चन देखिए, Indian grain storage management and research institute कहाँ पे, हापुड़ में। राष्ट्रीय उद्यमिता एवं लघु व्यवसाय विकास संस्थान कहाँ पे, नोएडा में। ये देखिए दोनों क्वेश्चन पूछा गया अलग अलग। गोविंद बल्लभ पंत सामाजिक विज्ञान संस्थान इलाहाबाद प्रयागराज में है। हरिश्चंद्र अनुसंधान इलाहाबाद प्रयागराज में है। इलाहाबाद का नाम अब क्या हो चुका है, प्रयागराज हो चुका है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है। ध्यान रखिए इसमें कह रहा सुमेलित नहीं है, तो इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है, आम्र वर्षा जो उड़ीसा में है यही सुमेलित नहीं है। बाकी आंधी उत्तर प्रदेश में, काल वैसाखी पश्चिम बंगाल में कहा जाता है, लू उत्तर पश्चिम भारत में कहा जाता है, पश्चिम भारत में कहा जाता है। देखिए ग्रीष्म ऋतु में असम एवं पश्चिम बंगाल में तीव्र आर्द्र हवाएं चलने लगती है, जिनसे गरज के साथ वर्षा हो जाती है। इन हवाओं को पूर्वी भारत में नॉर्वेस्टर एवं बंगाल के काल वैसाखी के नाम से जाना जाता है। कर्नाटक में इसे चेरी ब्लॉसम एवं काफ़ी वर्षा कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन पूछता है, चेरी ब्लॉसम त्यौहार जो है कहाँ पे, कर्नाटक में है, जो काफ़ी कृषि के लिए लाभदायक होता है। आम की फसल के लिए लाभदायक होने के कारण इसे दक्षिण भारत केरल में आम वर्षा कहते हैं। कहाँ पे कहा जाता है, केरल में। वहाँ ऑप्शन में क्या दिया था, उड़ीसा, इसीलिए क्या था, गलत था। और इसके बारे में यहाँ पढ़ लीजिएगा। अब देखते हैं हम लोग चौरानवे के बाद दो सौ पंचानवे। किस स्थान की आर्द्रता, किसी स्थान की आर्द्रता जानने के लिए निम्न से किसका उपयोग किया जाता है? तो किस, किसका किया जाता है? ये हाइग्रोमीटर। किसका किया जाता है? हाइग्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। देखिए ह्यूमिडिटी यानी आर्द्रता जानने के लिए हाइग्रोमीटर, अगर घनत्व दिया रहेगा डेंसिटी, ठीक है, घनत्व यानी डेंसिटी दिया रहेगा तो क्या हो जाएगा, हाइड्रोमीटर। और पायरोमीटर से तापमान को जानना नापा जाता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय सर्वेक्षण एवं मानचित्रण संगठन को विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के तहत कब स्थापित किया गया था? तो कब स्थापित किया गया था? सत्रह सौ सड़सठ में। कब किया गया था? सत्रह सौ सड़सठ में। इसके बारे में यहाँ से देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, सर्वे मैप पैंतालीस डी सेवन के अंतर्गत कौन से राज्य हैं? तो कौन से राज्य हैं? गुजरात और राजस्थान है। गुजरात एवं राजस्थान है। अगला क्वेश्चन है, टी बोर्ड ऑफ इंडिया का मुख्य कार्यालय कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पे इसका कार्यालय स्थित है? ये कोलकाता में है। कहाँ पे है? कोलकाता में। अगला क्वेश्चन है, देखिए यही क्वेश्चन बताए हैं, पूछा है हरिचंद अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो इलाहाबाद प्रयागराज में है। तो यहाँ से खत्म होता है, देखिए इसके बारे में दिया है। अब ये यहाँ पे कंप्लीट हो गया, यहाँ से देखिए अर्थशास्त्र शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल पे नहीं है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।